हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे channel HP EXAMS WITH JERRY में हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड किसी भी टेस्ट की तैयारी कर रहे हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश जो I T 817 से रिलेटेड अपडेट के बारे में। ये जो वीडियो है इससे हम, इसमें हमारे मेन पॉइंट्स कौन-कौन से रहेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे HPSSC Hamirpur की ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे ये जो इनकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आई है उसके अकॉर्डिंग ये जो joa_it 817 की Typing Process है जिसकी हम सभी ने रिज्यूम होने की होप लगा रखी है, उस पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बने रहें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे HPSSC की ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि जो भी हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की गाइडलाइंस आई है उनके कारण इनको जो अपनी Typing Process है या जो भी ये ट-, टेस्ट वगैरह ले रहे हैं HPSSC Hamirpur, उनको इन्होंने पोस्टपोन कर दिया है। जो आगे की डेट है इन्होंने नहीं बताई है। इन्होंने ये कहा है कि आप वेट कीजिए जब तक इसकी अगली कोई नोटिफिकेशन डाली जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे इन्होंने अपनी नोटिफिकेशन आज निकाली है। तो अभी हम बात करेंगे ये जो जे, joa_it 817 के कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने इसकी Typing Process रिज्यूम होने की होप लगाई है, क्या उनको झटका लग सकता है। तो देखो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें क्या लिखा गया है। इसमें इन्होंने लिखा है जो भी एक्टिविटीज़ बाहर की हो रही है, ठीक है, जो बाहर की एक्टिविटीज़ हो रही है। फॉर एग्जांपल, जैसे यहाँ पे स्टूडेंट्स आ रहे हैं, उनका टाइपिंग टेस्ट हो रहा है, उसको पोस्टपोन किया है। जो इनकी अंदर की प्रोसेस है जो कि इनके कर्मचारी कर रहे हैं, उनको ये नहीं रोक सकते। अब बात करेंगे joa_it 817 के बारे में। तो दोस्तों, यहाँ पे इनका क्या काम है, इन्होंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकालनी है। इन्होंने जो पूरा मैटर है उस, उनको एनालाइज करना है, उनकी जो भी फाइल्स है उनको एनालाइज करना है। ठीक है, उसके बाद ये ऑर्डर निकालेंगे कि किस तरह से इसकी जो Typing Process है उसको रिज्यूम किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये जो नोटिफिकेशन है वो तो आ सकती है, लेकिन जो आपका Typing Process है अगर हम उसकी एक्टिविटी की बात करें कि वो कब से स्टार्ट होगी, तो दोस्तों देखो इसमें अभी टाइम लग सकता है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है इसमें जो अलग-अलग पोस्ट कोड है उनकी टाइपिंग भी चली हुई है। अभी यहाँ पे कोरोना गाइडलाइंस के कारण इन्होंने नोटिफिकेशन निकाली है कि हमने जो ये टाइपिंग वगैरह टेस्ट चले हुए हैं या स्किल टेस्ट चले हुए हैं इनको पोस्टपोन कर दिया है। तो नेचुरल सी बात है, जब भी ये प्रोसेस शुरू होगा सबसे पहले जिनका जो पोस्टपोन हुई है, जो डेट वगैरह पोस्टपोन हुई है, ये उनका सोचेंगे। ठीक है, उसके बाद ही जो 817 की कोई नोटिफिकेशन आएगी उसको ये शुरू कर पाएँगे। तो अभी हम यही कह सकते हैं कि ये जो 817 वाले कैंडिडेट्स हैं उनको निराश होने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो इनका ऑर्डर है, जो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकालेंगे जिनका हम सभी वेट कर रहे हैं, ठीक है, उसके हम ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकालेंगे वो हमें देखने को मिल सकती है। हाँ, ये बात अलग है कि जब भी इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी उसके बाद की जो एक्टिविटी रहेगी या जो भी Typing Process रिज्यूम की जाएगी उसमें थोड़ा टाइम लग सकता है।
तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो से हेल्प मिली होगी और जो आपके माइंड के डाउट्स हैं वो भी क्लियर हुए होंगे। सो ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप हिमाचल प्रदेश जो I T आठ सौ सत्रह के कैंडिडेट हैं तो हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़े। तो दोस्तों थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।